I hope कि ट्वेंटी ट्वेंटी फोर की इन अमेजिंग Hindi movies को आपने मिस नहीं किया होगा, जिनमें वाकई में आपको एंजॉय कर सको ऐसी स्टोरी देखने को मिलती है। kalki, shaitaan, मुंजिया जैसी इस वीडियो में top ten highest I M D B rated Hindi movies हैं जो आपको मिस नहीं करनी चाहिए। यहाँ इंसान को प्यार नहीं मिल रहा एंड ये भाई साहब रोबोट को दिल दे चुके हैं, तो क्या ये रोबोट ही इसकी वाइफ बनेगी? ये इंटरेस्टिंग स्टोरी आपको नंबर टेन की फर्स्ट मूवी तेरी बातों में उलझा जिया में देखने को मिलेगी, जो एक रोबोटिक्स की कहानी है जिसे एक रोबोट से प्यार हो जाता है। तो फिल्म में आपको रोमांस, कॉमेडी, इमोशनल सीन्स देखने को मिलेगी, तो प्राइम वीडियो पे देख सकते हो। सेकंड मूवी एक स्पोर्ट्स रोमांटिक मूवी है, जो कहानी एक फील्ड क्रिकेटर एंड एक डॉक्टर की, जिनकी शादी के बाद मिस्टर माही अपनी वाइफ के क्रिकेटर बनने के सपने को अचीव करने में हेल्प करते हैं। तो बेहतरीन मूवी है, अच्छी सॉन्ग्स, रोमांस, इंस्पिरेशनल सीन्स देखने को मिलेगी। क्या होता है जब एक हैप्पी फैमिली में एक shaitaan की एंट्री होती है जो उनकी बच्ची को वश में कर अपनी उंगलियों पे नचाना शुरू कर देता है। तो नंबर नाइन की फर्स्ट मूवी है shaitaan, जो एक thriller मूवी है and trust me amazing experience आपको मूवी देने वाली है। गुज बम्स देने वाली थ्रिल के साथ एक सेटिस्फैक्ट्री एंडिंग आपको मूवी देती है, तो मिस मत करना। सेकंड मूवी फाइटर, कहानी है कुछ एयरफोर्स ऑफिसर्स की जो एक अटैक का रिवेंज लेने की कोशिश करते हैं, तो इस बीच उन्हें क्या क्या खोना पड़ता है ये मूवी की कहानी है। तो अच्छी मूवी है, इसमें आपको बेस्ट एक्शन, बेहतरीन सॉन्ग्स, अच्छी कॉमेडी एंड पेट्रियोटिक सीन्स देखने को मिलेगी। दोनों मूवी को नेटफ्लिक्स पे देख सकते। नंबर एट पे भी दो movies हैं। कहानी एक लड़के की है जो अपने गांव के एक छोटे से मंचली आत्मा जो खतरनाक भी है उसके जाल में फंस जाता है, जो मुन्नी नाम की एक लड़की से शादी करना चाहता है। तो क्या एक आत्मा का एक इंसान से शादी पॉसिबल है? वो मुन्नी से ही क्यों शादी करना चाहता है? ये मूवी की कहानी है। तो नंबर एट पे है मुंजिया मूवी, जो अच्छी मूवी है, एंगेजिंग है, इसमें आपको भरपूर कॉमेडी, थ्रिल एंड एक इंटरेस्टिंग स्टोरी देखने को मिलेगी। सेकंड मूवी मर्डर मुबारक, कहानी है क्लब की जिसमें एक आदमी की खून हो जाती है, जिसके बाद दो सिंसियर पुलिस ऑफिसर इस मर्डर मिस्ट्री को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। तो कौन है वो खूनी, क्यों उसने खून किया, क्या वो पकड़ा जाएगा, ये मूवी की कहानी है। तो एक Suspense मूवी जिसमें सस्पेंसफुल स्टोरी के साथ अच्छी कॉमेडी भी हो देखना चाहते हैं तो नेटफ्लिक्स पे देख सकते हैं। नंबर सेवन पे दो कॉमेडी movies हैं जो भरपूर मजे देते हैं। तो तीन दोस्त गोवा जाने के अपने बचपन के सपने को पूरा करना चाहते हैं, बट इस बीच वो बहुत ही बड़ी परेशानी में फंस जाते हैं, जिस वजह से अब उनकी जान भी जा सकती है। तो क्या वो खुद को बचा अपने बचपन के सपने को पूरा कर पाएंगे, ये मूवी की कहानी है। तो नंबर सेवन की फर्स्ट मूवी है मडगांव एक्सप्रेस एंड स्टार्ट से ही ये मूवी आपको अपनी कॉमेडी से एंगेज रखेगी। बाकी स्टोरी काफी ज्यादा अमेजिंग है, तो ये मूवी मिस मत करना। सेकंड मूवी तीन लड़कों की नहीं तीन लड़कियों की कहानी है जो गोल्ड स्मगलिंग के केस में पकड़ी गई है। तो क्या ये सच में स्मगलिंग करती है या कोई इन्हें फंसाना चाह रहा है, ये बेहतरीन कॉमेडी के साथ आपको मूवी में देखने को मिलेगी। तो मूवी नेटफ्लिक्स पे देख सकते हो। ये suspense thriller वाकई में आपका दिमाग खाने वाली है एंड मूवी देखते वक्त एक एक सेकंड स्क्रीन पे रखना, वरना डिटेल मिस कर कहानी में खो जाओगे। तो कहानी दो लोगों की है जो क्रिसमस की रात मिलते हैं, दोनों में इमोशन जगता है, फिर उनके साथ कुछ ऐसा होता है जो उनकी रातों की नींद उड़ा देती है एंड अब ये दोनों एक मर्डर मिस्ट्री ट्रैप में फंस चुके हैं, जहां से हालात आगे कुआं पीछे खाई वाली है। तो नंबर सिक्स पे है मेरी क्रिसमस, जिसे अंधाधुन के डायरेक्टर ने डायरेक्ट किया है एंड मूवी की स्टोरी वाकई में काफी ज्यादा अच्छी है, स्टार्ट से एंड तक आपको एंगेज रखती है एंड क्लाइमेक्स भी जबरदस्त है, तो नेटफ्लिक्स पे देख सकते हो।
नंबर फाइव की ये दोनों movies आपको अमेज करने वाली है। कहानी एक वल्गर गाने गाने वाले सिंगर की है जो किस तरह से अपने गानों से सभी को दीवाना बनाता है, कैसे एक स्टार बनता है, कैसे उसकी मौत होती है, उसकी बायोग्राफी हमें इस मूवी में देखने को मिलता है, जिसे इम्तियाज अली ने डायरेक्ट किया है। तो आप समझ ही सकते हो कि मूवी में दम होगी। तो नंबर फाइव पे है अमर सिंह चमकीला, जिसमें one of the best film making आपको देखने को मिलेगी। एक बायोग्राफी होने के बाद भी यह मूवी आपको इंगेज रखती है। सेकंड मूवी आर्टिकल तीन सौ सत्तर कहानी है एक स्पाई की, जिसे कश्मीर में उन आतंकवादियों से भिड़ने भेजा जाता है जो आम आदमी के भेष में छिपे बैठे हैं। तो वाकई में अच्छी मूवी है, अच्छी एक्शन के साथ थ्रिल भी आपको देखने को मिलेगी, तो मिस मत करना। इस मूवी को थिएटर में ना देखने का आज भी पछतावा है। मूवी इतनी अच्छी इमोशनल एंड क्लाइमेक्स में जो एड्रेनलिन रश देती है आप सोच भी नहीं सकते। तो कहानी एक फुटबॉल कोच की है जिसका सपना है कि इंडियन फुटबॉल टीम इंटरनेशनल में ट्रॉफी जीते। तो क्या उनका सपना सच हो पाएगा? क्या नंगे पांव खेलने वाले लोग दिग्गजों का सामना कर पाएंगे? यह मूवी की कहानी है। तो नंबर फोर पे है मैदान मूवी एंड स्पोर्ट्स मूवी है। ये सोच के इग्नोर मत करना, बस स्टार्टिंग के ट्वेंटी मिनट्स देख लो, फिर खुद ही मूवी नहीं छोड़ पाओगे, क्योंकि अपने डायलॉग्स, एम्बिशन एंड अपने ही लोगों की षड्यंत्र से भरी ये स्टोरी एंड तक आपको एंगेज रखेगी। तो प्लीज मिस मत करना, प्राइम वीडियो पे देख सकते हैं।
बहुत सुंदर हवे।
इससे ब्यूटीफुल मूवी आपको ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में देखने को नहीं मिलेगी, जो इतनी सिंपल होने के बाद भी इतनी ज्यादा एडोरेबल है कि पूछो मत। ऊपर से इसकी सॉन्ग आपके कानों में गूंजती रहेगी। तो कहानी है दो न्यूली मैरिड कपल्स की जो शादी से वापस आते टाइम ट्रेन में एक दूसरे के वाइफ के साथ एक्सचेंज हो जाते हैं, जहां लड़की को अपने पति के नाम के अलावा कुछ भी पता नहीं होता। तो क्या वो फिर से अपने अपने हस्बैंड एंड वाइफ से मिल पाएंगे? ये मूवी की कहानी है। तो नंबर थ्री पे है लापता लेडीज, जो एक कॉमेडी ड्रामा मूवी है एंड अपनी जोनरा के मुताबिक वाकई में इसमें आपको अमेजिंग कॉमेडी एंड ड्रामा देखने को मिलती है। छोटे छोटे सीन्स को इतनी ब्यूटीफुली डायरेक्ट किया गया है कि उनमें खो जाओगे। तो नेटफ्लिक्स पे देख सकते हैं। मैंने सोचा भी नहीं था कि यह मूवी इतनी अच्छी निकल के आएगी। कहानी एक ऐसे आदमी की है जिसके सामने आप कितनी भी परेशानी रख दो वो उनका सामना करेगा ही। तो कैसे ये जिद्दी आदमी इंडिया का फर्स्ट ओलंपिक्स गोल्ड मेडल जीतता है, ये मूवी की कहानी है। एंड सच कहूँ तो उसकी जीत से ज्यादा आपको उसकी जर्नी देखने में मजा आएगा, जहां बार बार गिरने के बाद भी वो उठ खड़ा होता है। तो नंबर टू पे है चंदू चैंपियन, जो एक स्पोर्ट्स मूवी है एंड मूवी वाकई में एक सिनेमैटिक मास्टरपीस है जिसमें आपको amazing story telling and story देखने को मिलती है। तो फिल्म में इमोशन है, कॉमेडी है एंड एक अमेजिंग स्टोरी है जो किसी भी मूवी की जान होती है। तो मिस मत करना, मजा आने वाला है। सिर्फ एक बात कहूंगा, अमेजिंग। वाकई में इंडियन सिनेमा में आपको ऐसी चीज पहली बार देखने को मिलेगी एंड क्लाइमेक्स के तो फैन होने वाले हो। जिस तरह का twist, historic depiction and visuals आपको देखने को मिलेगी, इसके नेक्स्ट पार्ट के लिए वेट नहीं कर पाओगे। तो कहानी पोस्ट एपोकैलिप्टिक वर्ल्ड में सेट है, जहां सिर्फ काशी शहर ही बचा है एंड सभी तरफ यास्किन का कंट्रोल है जो कॉम्प्लेक्स नाम के एक जगह पे रहता है। तो इसे लड़कियों से एक सीरम चाहिए जिससे ये क्या करेगा कोई नहीं जानता। तो कैसे ये सीरम हासिल करेगा, भगवान कैसे अवतार लेंगे एंड कौन सभी की रक्षा करेगा, ये मूवी की कहानी है। तो नंबर वन पे है kalki twenty eight ninety eight A D. तो अमेजिंग स्टोरी के साथ अमेजिंग विजुअल्स आपको देखने को मिलेगी। वाकई में पूरी मूवी देखते वक्त आप एंजॉय करने वाले हो, तो प्लीज मिस मत करना। I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी एंड thanks for watching.